Hello friend, welcome to my channel review after use. और आज मैं आपके लिए लाया हूँ Honda Shine 125 celebration edition. आज मैं इसके बारे में बात करूँगा कि बाइक में प्रोज एंड कॉन्स के बारे में, कि बाइक में क्या प्रोज है क्या कॉन्स है, बाइक के क्या एडवांटेज है क्या डिसएडवांटेज है, या बाइक के फीचर्स के बारे में बात करूँगा इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं। बाइक में जो है हमारे मैट फिनिश ब्लैक कलर में दिया है, इसके साथ गोल्डन क्रोमिंग की है, गोल्डन की स्टिकरिंग है, जो कि बाइक के लुक को काफ़ी इन्हेंस कर देती है। बात करें अगर हम इसके हेडलाइट की, तो हेडलाइट बाइक में थोड़ी बड़ी दी है। बाइक की हेडलाइट काफ़ी अच्छी है, हेलोजन में है लेकिन लाइट अच्छी है इसकी। इसकी लाइट का एडवांटेज ये है कि अगर आपकी बाइक स्लो भी चलती है तो इसकी बाइक की लाइटिंग कम नहीं होगी रात को चलाने में, इसका मतलब बाइक बेहतर है। अगर हम बात करें बाइक के इंजन स्टार्ट की, तो बाइक जो है हमारा साइलेंट इंजन स्टार्ट होता है, जो कि होंडा की पेटेंट टेक्नोलॉजी है। और इसमें बाइक में इंजन किल स्विच है। देखिए गोल्डन क्रोमिंग काफ़ी बेहतरीन है। बात करें हम बाइक के फ्यूल टैंक की, तो इसमें हमको मिलता है 10.5 लीटर का फ्यूल टैंक। इसका इंजन जो है हमको air cooled single cylinder 124.9 CC का इसका इंजन मिलता है हमको। बात करें हम बाइक के माइलेज की, तो बाइक का माइलेज होता है 60 से लेकर पैंसठ। और इसकी इंजन परफॉर्मेंस, होंडा अपनी इंजन परफॉर्मेंस के लिए ही जानी जाती है। होंडा का इंजन काफ़ी बेहतरीन इंजन माना जाता है। इसमें होंडा ने ई एस पी इंजन मतलब इन्हेंस स्मार्ट पावर इंजन दिया है। इसका इंजन काफ़ी साइलेंट इंजन होता है। होंडा की बाइक अपने इंजन परफॉर्मेंस के लिए ही जानी जाती है। होंडा की बाइक का इंजन काफ़ी बेहतरीन होता है। होंडा का इसमें अपनी कई पेटेंट टेक्नोलॉजी इनकी होती है, जैसे सी बी एस का ब्रेकिंग सिस्टम होता है, इनका इंजन इनका इंजन साइलेंट होता है, इनके इंजन की ड्यूरेबिलिटी अच्छी होती है, इंजन की माइलेज माइलेज भी इनका 125 सीसी की बाइक आपको 60 से पैंसठ का माइलेज निकाल के दे देगी आपको। इसकी प्राइस की अगर बात करें तो प्राइस इसकी है वन नाइन्टी थाउजेंड से वन लाख के बीच में होगी। देखिए शोरूम टू शोरूम वेरी करती है, इसलिए मैं बिल्कुल क्लियर नहीं बताऊंगा। और बाइक का जो सस्पेंशन, जो पिछला सस्पेंशन है वो काफ़ी कंफर्टेबल है। मतलब बाइक अगर आपको कमर की कोई दिक्कत है तो बाइक आपको जर्क किसी तरह का नहीं देगी। बाइक की राइडिंग क्वालिटी अच्छी है, बाइक की सीटिंग अरेंजमेंट अच्छी है बाइक पर। अगर आप राइड करते हैं तो इसका आपको राइडिंग क्वालिटी काफ़ी बेहतरीन लगेगी इस बाइक की। लुक वाइज भी बाइक काफ़ी बेहतरीन है। इसमें किक स्टार्ट का ऑप्शन दिया है सेल्फ के साथ, ये इसका काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन है। और ओवरऑल बाइक की लुक और डिज़ाइन काफ़ी अच्छी है। और बात करें बाइक के कॉन्स की, तो देखिए बाइक में कॉन्स वैसा तो कुछ है नहीं, लेकिन एक सिंपल सा कॉन्स जो कि मैं का, काफ़ी जगह या फिर कई जगह से मुझे थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन मिली कि इसके कॉन्स के बारे में। तो बाइक में एक ही डिसएडवांटेज है, बाइक की पेंटिंग। शायद कुछ जगह से इसकी पेंटिंग धीरे धीरे छोड़ देती है, चाहे वो उसका ग्रैब ग्रिल हो या ऐसा है, तो पेंटिंग की थोड़ा सा दिक्कत है। बाकी इंजन, बाइक की durability, engine performance, mileage, suspension, मतलब राइड क्वालिटी, राइड कंफर्ट, इसमें किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है।
काफ़ी बेहतरीन सस्पेंशन, अच्छे माइलेज के साथ सीबीएस की ब्रेकिंग सिस्टम, अच्छी लाइट के साथ ये बाइक आती है। थोड़ा सा इसमें और जो होता है डिसएडवांटेज आप कह सकते हैं वैसे कि इसमें जो देता है अपना, आजकल डिजिटल का टाइम है तो एनालॉग में दे रहा है, तो लेकिन मेरे हिसाब से ये एनालॉग से कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर आप बाइक चलाते हैं तो डिजिटल और एनालॉग में कोई खास अंतर नहीं है। आपको एक कंप्यूटर बाइक चाहिए जो आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस दे, एक बेहतरीन राइड क्वालिटी दे, तो डिजिटल और एनालॉग का इसमें कोई अच्छा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि चलाना आपको है, आपको कंफर्ट देखना है बाइक का, बाइक का कोई इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर अपने उस तरह से नहीं देखते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। Thank you.